Good morning, welcome to our intellectual quality और लर्निंग प्लेटफॉर्म। तो हम अपने Daily Current Affairs सीरीज की ओर आगे बढ़ते हैं, उससे पहले कुछ मोटिवेशनल कोट्स के बारे में जानेंगे। जीवन की आवश्यकता यह नहीं है कि हम सर्वश्रेष्ठ बने, केवल यह है कि हम अपना सर्वश्रेष्ठ प्रयास करें। इसलिए हमेशा कहते हैं कि निरंतर प्रयास करते रहिए, सफलता एक दिन अवश्य मिलेगी। तो इसी के साथ हम अपने Daily Current Affairs सीरीज की ओर आगे बढ़ते हैं। उससे पहले आप सभी लोग टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ जाइएगा, यहाँ पे आपको सारे पीडीएफ प्रोवाइड होंगे हमारे यूट्यूब सेशंस के। तो चलिए 12 मार्च 2024 के सारे Current Affairs को डिटेल में कवर करेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। क्वेश्चन नंबर वन, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ सेला सुरंग का उद्घाटन किया है? तो राइट आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश में हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा सेला टनल का उद्घाटन किया गया है। तो जानते हैं कि आखिर ये सेला टनल उद्घाटन कहाँ से कहाँ तक जोड़ती है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 9 मार्च 2024 को ईटानगर अरुणाचल प्रदेश में develop India develop north east कार्यक्रम के दौरान वस्तुतः सेला सुरंग परियोजना राष्ट्र को समर्पित किया। इसी के दौरान यह सुरंग का निर्माण सीमा सड़क संगठन, जिसे बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन बीआरओ कहते हैं, इनके द्वारा ऊंचाई पर किया गया है। असम के तेजपुर को अरुणाचल प्रदेश के पश्चिम कामेंग जिले के तवांग से जोड़ने वाली सड़क पर 13,000 फीट की ऊंचाई पर इसे बनाया गया। तो आपको ये पॉइंट्स को याद रखना होगा कि इस टनल का निर्माण कहाँ से कहाँ तक जोड़ने के लिए किया गया है। तो असम के तेजपुर को लेकर अरुणाचल प्रदेश के पश्चिम कामेंग जिले तक इसको जोड़ा गया है। इसी के साथ यह सुरंग की आधारशिला 9 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री द्वारा रखी गई थी और निर्माण 1 अप्रैल 2019 को ही शुरू कर दिया गया था। कठिन इलाके और प्रतिकूल मौसम की चुनौतियों को पार करते हेतु सुरंग केवल 5 वर्षों में पूरी हो गई थी। तो आपको ये पॉइंट्स को याद रख के चलना होगा कि इसका फाउंडेशन एक 9 फरवरी 2019 को रखा था और इसका कार्य 1 अप्रैल 2019 को ही शुरू करके 5 सालों के भीतर इस 9 मार्च 2024 को इसका शिलानिवा-, शिलान्यास कर दिया गया, इसका इनॉग्रेशन कर दिया गया बाय द प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। तो कहाँ पे इस सेला टनल का प्रोजेक्ट का लॉन्च किया गया है? तो अरुणाचल प्रदेश के ईटानगर में है, जो असम के तेजपुर से लेकर अरुणाचल प्रदेश के पश्चिमी कामेंग जिले तक को जोड़ती है, जो कि 13,000 फीट की ऊंचाई पर इस कनेक्टिविटी को बनाया गया। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की ओर। हाल ही में संतोष ट्रॉफी 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? तो राइट आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश में संतोष ट्रॉफी 2024 का उद्घाटन किया गया, ऑर्गेनाइज की गई। तो जानते हैं इसके डिटेल पॉइंट्स के बारे में।
सर्विसेज ने सतहत्तरवां संतोष ट्रॉफी फुटबॉल टूर्नामेंट जीत लिया और अरुणाचल प्रदेश के पापम पारे जिले के गोल्डन जुबली स्टेडियम में हुए फाइनल में सेना ने गोवा को एक जीरो से हराया और विजयी गोल सर्विसेज के सफील पीपी ने किया। सर्विसेज के गोलकीपर सयाद बिन अब्दुल कादिर को मैच का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया और इसी के दौरान इस बीच सर्विसेज ने अपना सातवां खिताब जीता। गोवा ने 2017 संस्करण में उपविजेता रहा था और आखिरी बार 2009 में खिताब जीता था। तो आपको ये पॉइंट्स को याद रख के चलना होगा कि हाल ही में इस गेम का आयोजन अरुणाचल प्रदेश में किया गया है, जो इसका एडिशन सेवेंटी सेवेंथ है, जिसको संतोष ट्रॉफी के नाम से जानते हैं। अगर एग्जाम में आएगा कि संतोष ट्रॉफी किस खेल से रिलेटेड है तो फुटबॉल प्ले गेम से ये रिलेटेड रखती है। इस वर्ष इसकी एडिशन सेवेंटी सेवन थी, जो कि अरुणाचल प्रदेश में इसका आयोजन किया गया। क्वेश्चन नंबर थ्री, हाल ही में महाशिवरात्रि उत्सव हेरात कहाँ आयोजित किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू एंड कश्मीर में हाल ही में महाशिवरात्रि हेरात का उद्घाटन किया गया, आयोजित की गई। तो आपको ये पॉइंट्स को याद रख के चलना होगा कि फेस्टिवल ऑफ महाशिवरात्रि जिसका हेरात नाम दिया गया है, जिसको हाल ही में जम्मू एंड कश्मीर में आयोजित किया गया था। तो जानते हैं इसके डिटेल पॉइंट्स के बारे में। जम्मू कश्मीर में कश्मीरी पंडित धार्मिक उत्साह के साथ महाशिवरात्रि हेरात का त्यौहार मनाते हैं और इस तीन दिवसीय उत्सव में वटकनाथ और भगवान शिव की पूजा की जाती है। श्रीनगर के शंकराचार्य जी मंदिर में भी बड़ी संख्या में श्रद्धालु पहुंचे और हेरात जिसका अर्थ होता है हर रात। तो आपको ये पॉइंट्स को याद रख के चलना होगा कि जम्मू कश्मीर में हाल ही में महाशिवरात्रि के दौरान हेरात फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया गया, इसका आयोजन किया गया धार्मिक तरीके से, जिसका मतलब होता है हेरात का मतलब कि हर रात। तो इसी के दौरान इसके अलावा हब्बा कदल में गणपतियार मंदिर, श्रीनगर में अमीरा कदल में हनुमान मंदिर और मटन अनंतनाग में मार्तंड तीर्थ में भी विशेष पूजा की गई थी। गांदरबल जिले के तुल्लुमुला माता खीर भवानी मंदिर में भी सैकड़ों भक्त पहुंच पूजा के लिए एकत्रित हुए। तो आपको ये पॉइंट्स को याद रख के चलना होगा कि जम्मू कश्मीर में हाल ही में फेस्टिवल ऑफ महाशिवरात्रि जिसको हेरात नाम दिया गया है, ये एक रिलीजियस इंथुजियाज्म है जिसको हाल ही में जम्मू एंड कश्मीर में आयोजित किया गया। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। हाल ही में लाचित बोरफुकन की 125 फुट ऊंची प्रतिमा स्टैचू ऑफ वेलोर का अनावरण कहाँ किया गया? तो राइट आंसर होगा असम। असम स्टेट में हाल ही में लचित बोरफुकन की 125 फीट ऊंची स्मारक को, जिसका नाम दिया गया स्टैचू ऑफ वेलोर, जिसका उद्घाटन किया गया असम राज्य में। इसका उद्घाटन भी हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया, जिसकी ऊंचाई कुल 125 फीट की ऊंचाई बनाई गई थी। तो जानते हैं कि आखिर लचित बोरफुकन क्या थे। तो पीएम नरेंद्र मोदी ने 9 मार्च 2024 को असम के टेओक के पास होलंगापुर में लाचित बोरफुकन मैदान विकास परियोजना में लाचित बोरफुकन की 125 फुट ऊंची प्रतिमा, जिसे स्टैचू ऑफ वेलोर का अनावरण किया। यह रामवंजी सुतार द्वारा निर्मित प्रतिमा की ऊंचाई चौरासी फीट है और इसे 41 फीट के आसान पर स्थापित किया गया था, जिससे संरचना 125 फीट ऊंची हो जाती है और प्रतिमा की आधारशिला फरवरी 2022 में पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने रखी थी। तो आपको ये पॉइंट्स को याद रख के चलना होगा कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 9 मार्च 2024 को असम राज्य में हाल ही में लचित बोरफुकन की उद्घाटन की गई, जिसकी एक 125 फीट ऊंची स्टैचू को बनाया गया। इस स्टैचू का नाम दिया गया स्टैचू ऑफ वेलोर। तो इसकी जो स्टैचू थी, टोटल स्टैचू 41 फीट का पेडेस्टल बनाया गया, एक आसन बनाया गया और उसी आसन के ऊपर चौरासी फीट की इसकी मूर्ति बनाई गई। तो ये टोटल 125 फीट ऊंची हो जाती है। तो आपको ये पॉइंट्स को याद रख के चलना होगा कि लचित बरफुकन मैदान को डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग असम में इसका उद्घाटन किया गया, इसके स्टैचू का, जिस स्टैचू का नाम दिया गया था स्टैचू ऑफ वेलोर। इसी के साथ साथ ये भी याद रखना होगा कि इसकी आधारशिला 2022 में हमारे पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के द्वारा रखी गई थी। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। प्रधानमंत्री ने हाल ही में महतारी वंदना योजना को कहाँ शुरू किया गया? तो राइट आंसर होगा छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ राज्य में हाल ही में प्रधानमंत्री जी के द्वारा लॉन्च किया गया महतारी वंदना योजना। तो जानते हैं महतारी वंदना योजना क्या है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 10 मार्च 2024 को छत्तीसगढ़ सरकार की महतारी वंदना योजना को वर्चुअल शुभारंभ किया। इसी के दौरान उन्होंने इस योजना की महिला लाभार्थियों से बातचीत भी की और इस योजना के तहत 70 लाख से ज़्यादा महिलाओं के खाते में हर महीने एक हज़ार रुपये ट्रांसफ़र किए जाएंगे। इस योजना के पहले चरण में प्रधानमंत्री ने 655 करोड़ रुपए से अधिक की राशि को ट्रांसफ़र भी की। तो आपको ये पॉइंट्स को याद रख के चलना होगा कि 10 मार्च 2024 को महतारी वंदना योजना छत्तीसगढ़ में आयोजन किया गया, इस स्कीम को लॉन्च किया गया। इसी के साथ इस स्कीम का उद्देश्य ये रखा गया था कि हर हर मंथ एक हज़ार की स्टाइपेंड के रूप में महिलाओं को दिया जाएगा, जिससे महिलाओं को बढ़ावा मिले उनके कामकाज को लेकर। और पहले फेज में ही 655 करोड़ रुपए से अधिक की राशि को ट्रांसफर भी की गई। तो ये सारे फैक्ट्स को याद रख के चलना होगा। तो इसी के साथ चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। हाल ही में मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब किसने जीता? तो राइट आंसर होगा क्रिस्टीना पिस्कोवा। क्रिस्टीना पिस्कोवा के द्वारा हाल ही में टाइटल जीता गया मिस वर्ल्ड 2024। तो 2024 की मिस वर्ल्ड कौन बनी है? तो क्रिस्टीना पिस्कोवा के द्वारा। जानते हैं इसके डिटेल पॉइंट्स के बारे में। चेक गणराज्य की 24 वर्षीय क्रिस्टीना प्रिज़कोवा ने मिस वर्ल्ड का खिताब जीत लिया। तो आपको ये पॉइंट्स को याद रख के चलना होगा कि हाल ही में जो मिस वर्ल्ड बनी है वो किस कंट्री से बिलोंग रखती है? तो आपको राइट आंसर हो जाएगा चेक गणराज्य।
क्रिस्टीना प्लिस्कोवा हाल ही में मिस वर्ल्ड 2024 बनी है, जिसका बिलोंगेशन कहाँ है? तो चेक गणराज्य से इनका बिलोंगेशन है। इनकी मात्र 24 वर्ष की उम्र है। 9 मार्च 2024 को महाराष्ट्र के मुंबई में जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर में आयोजित एक भव्य कार्यक्रम में क्रिस्टीना को इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड का ताज पहनाया गया। तो इसी के साथ आपको ये भी पॉइंट्स को याद रख के चलना होगा कि मिस वर्ल्ड 2024 का आयोजन कंट्री हमारा इंडिया था। तो ये कौन सी एडिशन थी? तो सेवेंटी फ़र्स्ट एडिशन का होस्ट इंडिया ने किया और इसी के दौरान मिस वर्ल्ड 2024 के रूप में प्लिस्कोवा के द्वारा इस खिताब को जीता गया। 2006 में टाटाना कुचरोवा के बाद वह दूसरी चेक मिस वर्ल्ड बनी है, यानी मिस वर्ल्ड जो चेक गणराज्य से बिलोंग करती है, तो ये सेकंड मिस वर्ल्ड बनी है जिनका नाम है क्रिस्टीना प्लिस्कोवा। इनसे पहले जो मिस वर्ल्ड बनी थी उनका नाम था तताना कुचार कुचारोवा, जो 2006 में ही बनी थी। इसके बाद जो सेकंड बनी है मिस वर्ल्ड, उनका नाम है क्रिस्टीना प्लिस्कोवा, जो 2024 के मिस वर्ल्ड में इनको खिताब जीता गया। इसी के दौरान प्रतियोगिता में 115 देशों की प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया, जो पिछली विश्व सुंदरी पोलैंड की कैरोलिनी बियोलोस्का ने क्रिस्टीना को ताज पहनाया और लेबनान की यास्मीन जेटोना प्रतियोगिता में उपविजेता रही। त्रिनिदाद और टोबैगो के अचे अब्राहम और बोत्सवाना के लेसेगो चोम्बा शीर्ष चार फाइनलिस्ट में से थे। तो आपको ये सारे फैक्ट्स को याद रख के चलना होगा कि मिस वर्ल्ड 2024 हाल ही में क्रिस्टीना प्लिस्कोवा को बना है, जो चेक रिपब्लिक से बिलोंगेशन रखती हैं। तो इस वर्ल्ड जो मिस वर्ल्ड था इसका एडिशन सेवेंटी फ़र्स्ट था, इसका होस्ट कंट्री हमारा इंडिया था। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। हाल ही में वैश्विक खसरा और रुबेला चैंपियन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो राइट आंसर होगा इंडिया। इंडिया को हाल ही में सम्मानित किया गया global measles and rubella champion award के को लेकर। तो जानते हैं इसके डिटेल पॉइंट्स के बारे में। भारत को प्रतिष्ठित खसरा और रुबेला चैंपियन पुरस्कार से सम्मानित किया गया और इसी के दौरान भारत को इन बीमारियों से निपटने में अनुकरणीय प्रयासों के लिए यह पुरस्कार को दिया गया। 6 मार्च 2024 को वाशिंगटन में अमेरिकी रेड क्रॉस मुख्यालय में स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय की ओर से राजदूत श्री प्रिया रंगनाथ ने यह पुरस्कार को प्राप्त किया और इसी के दौरान स्वास्थ्य मंत्रालय ने एक बयान में कहा कि यह पुरस्कार सार्वजनिक स्वास्थ्य और बच्चों में इन संक्रामक रोगों को प्रसार को नियंत्रण करने के प्रति भारत की अटूट प्रतिबद्धता की पुष्टि करता है। तो आपको ये पॉइंट्स को याद रखना होगा कि मेजल्स और रुबेला को लेकर इंडिया ने एक अचीवमेंट को हासिल की और इससे निपटने वाली बीमारियों को कंट्रोल किया गया और इसी के दौरान इंडिया को सम्मानित किया गया मेजल्स और रुबेला चैंपियन अवार्ड से। तो चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर एट की ओर। हाल ही में आर्किटेक्चर नोबेल प्रिट्जर पुरस्कार 2024 के लिए किसे चुना गया है? तो राइट आंसर होगा रिकेन यामामोटो। रिकेन यामामोटो को हाल ही में आर्किटेक्चर नोबेल प्रिट्जर प्राइज 2024 से सम्मानित किया गया। तो जानते हैं इसके डिटेल फैक्ट्स के बारे में।
जापानी वास्तुकार रिकेन यामामोटो को 2024 प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार का विजेता घोषित किया गया, जो इस क्षेत्र का सर्वोच्च अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार है, जिसे आर्किटेक्चर नोबेल के रूप में भी जाना जाता है। रिकेन यामामोटो को अक्सर अनुपयुक्त वास्तुकार भी कहा जाता है। यह पुरस्कार उन्नीस सौ उनहत्तर में अपनी स्थापना के बाद से प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है और यामामोटो जापान से नौवें पुरस्कार विजेता हैं, जिन्हें प्रित्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार की स्थापना हयात होटल श्रृंखला के दिवंगत संस्थापक जे ए प्रित्जकर और उनकी पत्नी सीडी द्वारा की गई थी। तो ये सारे फैक्ट्स को याद रख के चलना होगा कि हाल ही में जापान के एक आर्किटेक्ट जिनका नाम है रिकेन यामामोटो, इनको हाल ही में डिक्लेयर किया गया as the winner of 2024 के प्रित्जकर आर्किटेक्चर प्राइज के रूप में इन्हें सम्मानित किया गया। तो चलते हैं अपने रिवीजन बैच की ओर। 10 मार्च 2024 के सारे Current Affairs को रिवीजन मोड में कवर करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2024 के अवसर पर किसे राज्यसभा के लिए नामांकित किया गया? तो सुधा मूर्ति को। क्वेश्चन नंबर टू, हाल ही में सांसद खेल महाकुंभ 3.0 कहाँ शुरू हुआ? तो हिमाचल प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर थ्री, हाल ही में किसान मित्र कार्यक्रम राइथू नेस्थम किसने लॉन्च किया है? तो तेलंगाना के द्वारा लॉन्च किया गया। क्वेश्चन नंबर फोर, हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान बीकानेर में आयोजन किया गया। क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में नई दिल्ली में पहला राष्ट्रीय सर्जक पुरस्कार प्राइम मिनिस्टर ने प्रदान किए हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में भारत में फार्मूला वन ईंधन स्टॉर्म का उत्पादन करने वाली पहली स्वदेशी कंपनी इंडियन ऑयल बनी है। क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन में शामिल किया गया बत्तीसवां सदस्य देश स्वीडन बना है। क्वेश्चन नंबर एट, भारतीय तट रक्षक बल किसके साथ पोर्ट ब्लेयर में संयुक्त अभ्यास सी डिफेंडर्स 2024 शुरू करेगा? तो राइट आंसर होगा यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के साथ। तो चलते हैं अपने क्वेश्चंस ऑफ द डे पे। तो आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे क्या है? In which year English was made the medium of instruction in India? Bharat में अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम किस वर्ष बनाया गया? Option A 1844 AD, option B 1835 AD, 1833 AD या 1813 एडी। तो आपको आंसर कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए thank you so much guys. Video को ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि और भी कंटेंट आपके पास पहुँच जाए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।